देख सकते हैं तो पता दें चंडीकड़ के ट्रिव्यून चोक से यारी जहाँकर आपको बता देए सब नहींगे जो जो तरह के देञ लोग जो कि अवाजा स्थितिएं आप देख सकते हैं क्योंकि जितने वी चौक UM्य टगर्ण के हैं तक्रीबान साथ तो हैं नहीं गोंगा कि लेकिन देखा कि स्थितियां जो आपसे बडी at जिसे कि लोगों को भै लगे या लोगों को लगे डर लगे कि हाँ लॉक्डाउन लगा है और चंडीगड़ में जाएंगे तो एंट्री हमारी अलाउड नहीं है लेकिन वावजुद इसके आप स्थितियां देख सकते हैं जो चौक्स के हाल है आपको फिलाल हम ट्रिव्यून लगती नजर आ रही है आपको सामनेट पाले यह प्री तरह जो यहां पर जो कि चोटे मोटे घट भते हैं दुकानदार जो दुकांतारी करते हैं अपनी मास्क बेचना या फिर जो गाड़ी के समान, स्पेरिफार्स वगरा, छोटे मोटे जो होते बेचने के लिए वहाँ पर कई तरह है के बिना मास्क के ही लोग यहाँ पर अपना समान बेचते नजरा लेकिन पुलिस प्रशासन खौफ जो है यह ट्रिब्यून चोक पर नजर नह वन्हाइट नगाने कि तित्यां और लंगर लगाने के फेवर में कोई भी सरकार को भी प्रशाषन नहीं होगा लेकिन लगा शरी कि लेकिन ऑर हम की बस सके लेकिन असके बाद जो लोग है वह कहीं ने कहीं इसको सावाधानी निभरत रहें, इसको सतक्ता से नहीं पालन कर रहे हैं जिसके बावजुद यहां पर देखें रोड पर किसी तरह का कोई effect जो है इतना खास नजर नहीं आ रहा है कि lockdown लगा हुआ है वहीं पर हम आगे अगले चोक की तस्वीर दिखाएंगे लेकिन आपको बता दें किसी भी चोक के उपर पुलिस प्रशासन की तैनाती जो फिलाल हमें नजर नहीं आई है अगले अप्डेट के लिए बने रहे हैं हमारे साथ अगली चोक की हम आपको ख़बर दिखाते हैं जैहिंज जैभारत जैविजय केशरी अगली तस्वीर की बात करें तो सेक्टर बीस का चोक आपको दिखाएंगे और यहां पर भी अगर हम बात करें तो किसी तरह के पुलिस प्रशाषन की तैनाती यहां पर नहीं है महीं पर लॉक्डाउं की स्थितियां बनी हुई है लॉक्डाउं जो ए प्रसाषन के तरफ से लगाया गया है सन्ञी मечатवार का जो लगडा लगा हुआ है लेकिन बावज़ुन इसके कौन आ रहा है कौन आ जा रहा है कोन क सब्सक्राइब नहीं पर और किसी को दिखाई लेकिन कम से कम परचासनी लेकिन कम से कम परशासनी का दिकारियों को इसकी पूश्थ करने की जुरूर जूरूर थी कि ये जा रहे हैं अगर लोग जो यहां वाकिन कर रहे हैं जो जो मुवमेंट हो रही है क्या वो मुवमेंट जो एसेंसल सर्विसी या फिर प्रसासन की तरह से जो दिशाने दिये गए हैं उसी की तहत हो रही है या बे बज़े लोग गर से बाहर निकल रहे हैं कहीं नहीं कि पर सवाल निशान जरूर रहे कि और वहीं अपने और को फॉलो नहीं कर आ पा रहे हैं अगो तस्क्राइब दिखाएंगे पुलिश प्रशासन की तैनाती फिलाल यहां पर नजर नहीं आ रही है या मैं कहूं कि किसी तरह से जो इस ऑडर की जो चंडीगट प्रशासन की तरफ से जो ऑडर दिया गया था लॉक्डाउन का उसकी आउमाना हो रही है या मानना हो रही है इसको पूछताज करने के लिए फिलहाल कोई भी नहीं है तो अब तक के लिए इतना ही मैं अगले अपडेट भी जूँगा आपको चौकी बने रहे हमारे साथ जया हिंज जया भारत जैविजय केशरी कहीं अगर हम अगले चौक की बात करें हमने आपको जो दो चौक पहले दिखाएंगे तीसरा चौक अगर हम बात करते हैं बाइस सेक्टर का चौक है जो आपको बताएंगे जो एक तरफ चंडिकट वस्टन की तरफ जाता है दूसरा मौहली की तरह बसता कर जाती है, जो मूवमेंट है वो मूवमेंट किस तरह की मूवमेंट हो रही है या एसेंसेल सर्विसी के रिगार्डिंग जो लोगों को पास दिये गए हैं या फिर एसेंसल कॉमुरिटी के थूरू जो लोग है, क्या उन्हीं को पास मिले हो Reynolds क्या वही लोग जा रहे हैं मुवमेंट हो रही है या अन्य लोग जो है मुवमेंट कर रहे हैं इसकी कोई जानकारी नहीं है फिलाल पुलिस प्रशासन जो है यहां पर हमने आपको दो चोक तस्वीर दिखाई थी जहां पर पुलिस प्रशासन जो है बिल्कुल मौजूद ही नहीं था लेकिन यहां पर दिखाएंगे दो मुलाजिम जो है सामने आपको तस्वीर में नजर आ रहे हैं बिल्कुल तैनाती तो है उनकी लेकिन कहीं न कहीं आवाजाही की बात करी जाती है movement की बात करी जाती है तो किसी तरह की कोई पूश्तास नहीं है कि प्रशासन की अधिगारी प्रशासनी की जो नियम है या प्रशासनी दिसा नदेश है उसकी पालना हो रही है या नहीं हो रही है यह आप तस्विर में जुरूर देख सकते हैं किस तरह से लोगों की आवाजाही जो है चारो तरफ बनी हुई है हम यह नहीं कहते कि यह जो आवाजाही या बेवजय है हम प्रशासन के पर सवाल भी नहीं उठाते कि हाँ यह बेवजय आवाजाही है और प्रशासन इसको देख नहीं रहा है लेकिन हम जुरूर यह पूछन इसको के अंदर आते है या फी अनेफ्य आइविक्ट के अंदर आते हैं या फिर अन्य वे वजह गूम्ते नजरा रहे तो कहीं नहीं परशासन के दिर्साथ निदेश है उसकी पालना ज़रूर होनी चाहिए क्योंकि लॉक्ड़ाएं गया दुकाने सारी दुकाने बताई जाए चंडीगड़ में तकरीबन हर दुकान बंद करने के बाद और जो मुमेंट की प्रशासन को एक बाद देखनी चाहिए प्रशासन को एक बाद जरूर इसके पर लेकर अगर लगाया है तो पुर्मताय लगाने के कारण और जो दिक्कत और परशानियां आ रहे हैं उनके ध्यान दिया जाए और अगर अगर लॉक्डवन लगाया है तो उसका ठीक से दिसंदेश को सब्सक्राण ना हो सके हम यहीं चाहते हैं और हमारा यह किसी प्रशासन के खिलाफ की कोई निउज नहीं है सिर्फ और सिर्फ एक जाग रुकता निउज है हमारी कि अगर लॉक्डवन लगाया तो उसकी पालना जरूर हो तब तक के लिए इतना है जितना उसे खबर को शेयर जरूर कीजेगा जय ही जय भारत जय विजय केश्री